हाय गाइस, किसने क्या बनाया है क्या नहीं बनाया है मुझे नहीं पता, लेकिन आज मैं आपको रियल में कि, किस मोड पे कितना स्कूटर दे पाएगा रेंज, ये पूरा फाइनली आपको बता दूंगा। एक बार वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, सारा कुछ आपको समझ में आ जाएगा। पवन और आप देख रहे हैं टेक्निकल PAWAN SIR, सब कुछ सीखो जानो यूट्यूब चैनल। वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगती है तब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने उन सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जिनको भी इस वीडियो की ज़रूरत हो। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर रेंज के बारे में। सबसे पहला जो इनका मोड है वो है नॉर्मल मोड। अगर आप इसमें 100% बैटरी करके अगर आप चार्ज करते हैं तो यहाँ पर जो स्कूटर है ये मैंने आपको एक बार दिखाया था, ये लगभग 85 तक चला जाता है इसमें। तो 85 चला करके आप कभी भी 135 किलोमीटर का रेंज नहीं पा सकते हैं। तो जो कंपनी कहती है 135 किलोमीटर, क्या वो रियल में किसी मोड पे आपको रेंज मिल जाएगा? नहीं मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूं रियली में वो रेंज आपको मिल जाएगा, आप ऐसा कुछ नहीं है। अभी फ़िलहाल में जो कंपनी जो क्लेम करती है उसे आप ज़रूर पा पाएंगे। तो जो रियल वाला रेंज है, ट्रू रेंज, उसे आप कैसे प्राप्त करेंगे वो मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पर आपको जो स्पीड रखनी है वो लगभग अपने स्कूटर की 25 तक रखनी है, 25, 26, 27, 30, इससे अधिक नहीं जानी है। अगर आप चाहते हैं कि हमारा स्कूटर 135 तक जाए तो, तो भाई हाइपर मोड भूल जाओ, स्पोर्ट मोड भूल जाइए, नॉर्मल मोड में भी आप भूल जाइए कि आपको 60-70 जाना है। बस आप इतना याद रखें कि आपको 25 पे चलाना है, 25 26 इसी के बीच में रहना है। हाईली लास्टली लास्टली आपको 30 तक जाना है, तो आप स्कूटर से 135 किलोमीटर से ऊपर भी आप रेंज निकाल करके ला पाएंगे। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि नहीं मुझे तो भैया अधिक चलाना है, 60 70 60 70, तो भूल जाइए कि आपको यहाँ पर रेंज मिलने वाला है। तो ये चीज़ है यहाँ पर। तो 135 किलोमीटर के आप रेंज निकाल सकते हैं यदि आप 26 से 30 के बीच में रहते हैं मैक्सिमम स्पीड में। तो कभी-कभी हो सकता है 50 तक पहुंच गए तो वो नॉर्मली उससे कोई खास दिक्कत नहीं होगी। लेकिन 25-26 में है तो आपको 135 से अधिक रेंज इस स्कूटर में निकाल करके आप ले पाएंगे, ये तो मैं क्लियरली बोल सकता हूँ। अब रही बात, अगर आप 50 पे चलाते हैं लगातार तो क्या आपको रेंज मिलने वाली है, क्योंकि भाई देखिए 25 बहुत ही कम एक प्रकार से हो जाता है। तो अगर आप 50 पे चलाते हैं तो आपको क्या रेंज मिल जाएगी। यहाँ पे 50 पे आपको चलाने पे लगभग इस स्कूटर से 112-15 के आसपास आपको यहाँ पर मिल जाने वाली है। इसके अलावा स्कूटर आपका ऑटोमेटिक शिफ्ट हो जाएगा, जब 15% पे आएगा तो वो आपका शिफ्ट हो जाएगा इको मोड में। तो कुल मिलाकर के 120 किलोमीटर के आसपास की आपको रेंज निकल करके मिल जाएगी यदि आप इस स्कूटर को नॉर्मल मोड में चला करके 50 की स्पीड में चलाते हैं तब। और फिर ये बाकी इको मोड में शिफ्ट हो जाएगा तो वहाँ पे 3 4 5 या कुल मिला के 6-7 किलोमीटर की स्पीड रेंज निकाल देता है उसमें 40 के स्पीड में चल चल के। इको ऑटोमेटिक इनका खुद का मोड है, जब 15% पे आती है बैटरी तो उस मोड में शिफ्ट हो जाती है।
तो ये तो रही स्पोर्ट मोड की कहानी। अगर आप नॉर्मल मोड की, सॉरी नॉर्मल मोड की, नॉर्मल मोड में ही आप अगर इसी को 60 से पैंसठ पे लेकर के जाते हैं तो आपको जो यहाँ पर स्पीड निकल करके मिलेगी वो मिलने वाली है एक सौ दस, एक सौ दस, एक सौ पाँच के बीच में रहने वाली है। उससे अधिक कभी जा नहीं पाएगा, उससे कम जाएगा, उससे अधिक नहीं जाएगा। साठ से आप साठ के बीच, साठ पैंसठ के बीच में रहते हैं तो। लेकिन अगर आप सत्तर अस्सी करने लगते हैं तो आप भूल जाइए, फिर आपको स्कूटर की जो रेंज मिलने वाली है वो मिलने वाली है लगभग नब्बे या सौ के आसपास, 95 और 100 के बीच में मिलने वाली है। तो ये सब नॉर्मल मोड पे अभी आप चला रहे हैं। अब स्पोर्ट मोड में आते हैं। स्पोर्ट मोड में यदि आप स्कूटर को चलाते हैं और वहाँ पे आप लगभग 85 की स्पीड में जाते हैं तो 85 में चलाने पे आपको जो स्कूटर की रेंज मिलने वाली है वो मिलने वाली है 80 किलोमीटर हाईली, अधिक से अधिक 85, उससे ऊपर नहीं जाएगा। यदि आप लगातार चलाते हैं तो फिर शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि 15% आने पे वो ऑटोमेटिक शिफ्ट हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के शिफ्ट होने के बाद ले जाके आपका पचासी और पचासी या थोड़ा सा ऊपर अट्ठासी सतासी तक जा पाएगा। आ, लेकिन केवल अगर केवल मोड करें पंद्रह परसेंट तक तो वहाँ पर आपको इस जो रेंज मिलने वाली है वो, वो उतने ही मिलेगी आपको लगभग अस्सी के आसपास में। तो स्पोर्ट मोड में ये कहानी है। लेकिन अगर वहीं पे आप जाते हैं हाइपर मोड में, और हाइपर मोड में स्कूटर को आप पूरा हाइप करके एकदम अच्छा खासा आप चला रहे हैं 115 तक, क्योंकि इसकी इस स्कूटर का रेंज जो कंपनी क्लेम करते हैं उससे भी हाई लेवल पे जा रहा है भाई। इस टाइम पे 119 पहुंच जाता है। तो अगर आपका 119, क्योंकि यहाँ पे जो है ना 119 नहीं पहुंचता, वो 115 ही पहुंचता है। अभी इनके सॉफ्टवेयर में बग है जिसकी वजह से वो जो स्पीड है ना वो एक्स्ट्रा दिखाती है। आपको नहीं पता होगा तो मैं एक वीडियो आपको डाल दूंगा, एक भाई ने भी जस्ट बना के मुझे शेयर किया है, तो वो वाली वीडियो मैं आपको एक वीडियो क्लिप करता हूँ, फिर बाद में एक वीडियो बनाऊँगा तो उसमें ज़रूर मैं आपको अपलोड कर दूँगा। और जल्दी ही बात आने वाली है, बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कर चुका हूँ मैं, और आप भी हमसे जुड़ना चाहते हैं, अगर आपका स्कूटर है और अपना रिव्यू देना चाहते हैं तो हमारे साथ आप शेयर कर सकते हैं अपने फीडबैक को, अपने रिव्यू को। ज़रूर मैं आपकी वो कॉल रिकॉर्डिंग और आपकी बातों को इस वीडियो में शामिल कर दूँगा आने वाली अगली वीडियो में। तो आप हमें चाहें तो अगर टेस्ट आपने सब कुछ किया है तो हमें डेफिनेटली आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये भी जो वीडियो बना रहा हूँ ये कस्टमर के फीडबैक के ऊपर ही है। लेकिन वो बोल रहे थे कि सर रिकॉर्डिंग थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा तो आप प्लीज़ ये सारी बातें बता दीजिएगा। हमने कहा कोई बात नहीं भाई। तो ये सारा कुछ मैंने ऑलरेडी, और देखिए हम किसी के कहने पे नहीं जाते हैं, सारा कुछ खुद हमने देखा है, तो वो चीज़ हम ऑलरेडी वीडियो कॉल के माध्यम से, बाकी सारे चीज़ों के माध्यम से मैंने चेक किया। चेक करने के बाद ही आपको फाइनली बता रहा हूँ। हमारे पास अगर स्कूटर होता भाई तो मैं सब कुछ टेस्ट करके बताता, लेकिन यहाँ पे जो मैं जानकारी दे रहा हूँ वो कभी भी आप मैच करिए, गड़बड़ नहीं मैच होगा। तो चलिए बात करते हैं हाइपर मोड में कितना स्कूटर रेंज निकाल करके दे पाएगा। तो यहाँ पे यदि आप हाइपर मोड में, वही मैं बता रहा था, एक सौ उन्नीस की स्पीड में लगातार चलाते हैं तो स्कूटर आपका ऑलरेडी लगभग एक घंटे या उस, उससे कम में ही आपका स्कूटर आपको एक वार्निंग देगा कि मोड चेंज कर दीजिए। तो मोड चेंज करने का आपको वार्निंग आ जाएगा। तो लगातार आप एक से दो घंटे लगातार आप नहीं चला पाएंगे हाइपर मोड में।
ये भी आपको ध्यान रखना है। अभी ठंडी का दिन है तो ये कंडीशन है, गर्मी दिन में क्या कंडीशन होगा पता नहीं, क्योंकि एक भाई के साथ में ये हो चुका है, लगातार उन्होंने लगभग कुछ देर चलाया हाइपर मोड में, तो वहाँ पे उनके पास हीटिंग का इशू शो हुआ कि your scooter is too hot, तो टेम्परेचर हाई करके मैसेज आ गया और मोड शिफ्ट करने का उनको ऑप्शन भी आ गया, तो ये दोनों चीज़ें उनको शो हो गई। लेकिन हमारी बात यहाँ पर है कि हाइपर मोड में कितना इस रेंज दे पाएगा। कंपनी कंपनी के क्लेम के द्वारा यहाँ पर क्लेम होती है 93 किलोमीटर, लेकिन लगातार उस स्पीड में चलाने पे क्लेम नहीं कंपनी करती है 93 किलोमीटर, क्योंकि आप देखेंगे स्पोर्ट मोड में भी कंपनी का क्लेम है 123 किलोमीटर, लेकिन वो फाइनली स्पीड में आप उतना चलाएंगे तो नहीं दे पाएगी 123 किलोमीटर स्पोर्ट मोड में। अगर आप बिल्कुल कम कर चाहते हैं, मैंने जो बताया वो पचासी पे मैंने रेंज बताया था, तो वो चीज़ था। अब उसके हिसाब से आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर जो मैं रेंज बता रहा हूँ वो हंड्रेड के ऊपर अगर आप चलाते हैं इस स्कूटर को हाइपर मोड में लगातार, तो वहाँ पे आपको जो रेंज मिलने वाली है वो साठ से सत्तर के बीच में मिलेगी। इससे ऊपर आप नहीं जा पाएंगे हाइपर मोड को लगातार अगर आप सौ से ऊपर लेकर के चला रहे हैं तो। और बाकी भी बैटरी शिफ्ट हो जाएगी तो वहाँ पर आपको ये चीज़ है, कुछ आपको रेंज मिल सकती है। तो कुल मिला जुला करके साठ साठ से सत्तर यही काफ़ी है हाइपर मोड के लिए। इससे अधिक आपको मोड नहीं मिल, इससे अधिक आपको रेंज नहीं मिलने वाला है हाइपर मोड में। तो ये पूरा रेंज का स्टोरी था। बाकी जैसे स्कूटर हमारे पास में आता है आपको ये चीज़ हम टेस्ट करके भी फाइनली दिखाई देंगे कि हम जो कह रहे हैं वो गलत है या सही है। बाकी रही बात प्रदीप अनव्हील की और बाकी और भी बहुत सारे यूट्यूबर हैं जिन लोगों ने रेंज अभी टेस्ट कर रहे हैं, ऑलरेडी भाई लगे हुए हैं हमारे होनहार ई विज्ञान वाले सर, तो वो भी लगे हुए हैं इस चीज़ को टेस्ट करने में। देखते हैं उनके पास तो ऑलरेडी उनके मामा को स्कूटर मिला हुआ है, तो ये उनके भांजे लगते भाई टेस्ट तो करेंगे ही करेंगे। तो अभी चेक करना है कि क्या होता है क्या नहीं होता है और क्या उनको टेस्ट करने के बाद रिजल्ट मिलता है। तो आप डेफिनेटली उनकी वीडियो को एक बार चेकआउट करिएगा। हमारी वीडियो अगर चेकआउट कर चुके हैं तो कंपेयरिंग कर लीजिएगा कि हमने क्या गलत बताया क्या सही बताया, लेकिन जो भी बात है वो मैं आपको बता दिया। ये स्कूटर 140 किलोमीटर भी चल जाएगा यदि आप 25 पे चलाते हैं तो। अगर आपकी एवरेज स्पीड 25 रहती है, कभी काल के हो गया 40-50 तक भाग गया तो वो चलेगा, तो इतना भी आपको दे देगा। लेकिन कुल मिलाकर बात ऐसी है कि अगर बार बार आप पूरा मतलब अब भूल जाओ ये सब कुछ मोड मोड कौन इतना केयर करता है, लेकिन आप कभी खूब तेज़ कभी स्लो कभी कुछ, मतलब हर मोड का आप यूज करके नॉर्मली चला रहे हैं तो ये स्कूटर आपको कैसे भी करके मरीले हालत में 110, 122, 120 किलोमीटर निकाल ही देगा। यदि आप शहर में राइड करते हैं तो आप किसी एक मोड में लगातार चलाएंगे तो वो बात ही कुछ और है। तो ये कुल मिला जुला करके अभी फ़िलहाल में कहानी है। अपडेट के बाद की कहानी के बारे में मैं क्या बताऊं, मैंने एक वीडियो बना रखी है, वो प्लीज़ आप जा करके उसको ज़रूर देख लीजिएगा।
अपडेट के बाद क्या होगा, रेंज के क्यों घटेगा, क्योंकि रेंज अपडेट के बाद घटेगा। अभी जो, जो भी रेंज है अपडेट के बाद रेंज घट जाएगा, ये जहाँ तक मुझे लग रहा है। और आपसे फिर भी एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, जो लोग भी स्कूटर जिनको मिला है प्लीज़ वो अपना रिव्यू देने के लिए हमसे कनेक्ट कर रहे हैं, और क्योंकि ये सबको जानना ज़रूरी है जिनके पास भी स्कूटर नहीं मिला है, ताकि उनको भी पता चले कि अभी स्कूटर रियल लाइफ में किस तरीके से तहलका मचा रहा है, क्या तहलका मचा रहा है, नहीं मचा रहा है, क्या स्कूटर काफ़ी कमाल का अभी रिस्पांस दे रहा है, नहीं दे रहा है। सारे लोगों को जानना ज़रूरी है। जो हमसे जुड़े हैं भाई उन्हें तो बिल्कुल जानना ज़रूरी है, क्योंकि हम उनको सब कुछ बताते रहते हैं। तो ज़रूर हमसे जुड़िए, हमें हमसे कनेक्ट करिए और उन सभी बात सारी बातों को आप शेयर कर सकते हैं। ईमेल आईडी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहाँ से जा कर के आप चेकआउट कर सकते हैं।